महिलाओं के लिए प्रेग्रेंसी का समय बहुत इमध्पूर्ण होता है प्रेग्रेंसी के दौरान डॉक्टर करवती महिला को अच्छे से खाने पिने और आराम करने के सला देते हैं प्रेग्रेंसी में फल खाने के भी सला दे जाती है और इन फलों में केला भी शामिल हो सकता है केला पोटेशियम से प्रशूर होता है जो कि माँ और बच्चे दोनों के लिए बहुत फाइदेबंद होता है केले में विटामिन B6, विटामिन C और फाइबर भी होता है अधिकतर मैलाओं को प्रश्चे के समय कब्स की समस्या रहती है और कब्स की इस समस्या के कई कारण हो सकते हैं जिनमें आतों पर गरबाश्या का दवाव पढ़ना, चिंता, घवराहट, लो फाइबर डाइट और करभावस्था में जरूरी विटामिन और मिनरेस में आने वाले आरेन की कमी होना भी शामिल है कब्स की समस्या के लिए फाइबर युक्ताहर लेना चाहिए जो की केले में भरपूर होता है इसी के साथ केले में विटामिन B6 भी होता है जो pregnancy की शिरुवाती चरण में होने वाली जी मतली और उट्टी की समस्या से राहत दिलाने में मदद करता है तो यह जानते हैं pregnancy की दोरान केले खाने की और फायदे पहला है जन्मदोश और समय से पहले प्रसव से बचाओ pregnancy में folic acid, brown के मस्तिश्क और रिड की हडली के विकास के लिए बहुत जरूरी होता है इसकी कमी की कारण शिशू में जन्मदोश विकार और समय से बहले डिलिवरी होने का खत्रा रहता है folic acid जे प्रचूर केला इन दोनों समस्याओं से बचने में मदद कर सकता है दूसरा है पाचन में सुधार, dietary fiber से युक्त केला पाचन में सुधार करता है और कप्स को दूर करके शरीर से विशाक्त पदार्सों को बाहर निकालता है खाना खाने के बाद एक केला खाने से पेट साफ रहता है तीसरा है immunity बढ़ती है केला विटामिन C से युक्त होता है जो के एक बहुत अच्छा antioxidant है ये immunity को बढ़ाता है और संग्रमन से दूर रखता है चौता है केला तुरंद energy प्रदान करता है energy पाने के लिए केला बहुत बैतरीन सुरुत माना गया है इससे बहुत जल्दी शेरीड को उर्जा मिलती है केले में glucose, fructose और शुक्रोज मौजूद होते है जो के तुरंद energy प्रदान करने में बहुत महत्पुन हुमिका निवाते है इसी तरह के कई पोशक तत्वों से युक्त केला, गल्हवस्था के दौरान, मा और शिशू दोनों को स्वस्था रखने में बहुत लापकारी है तो अगर आप भी pregnant हैं तो अपने डाइट में केला जरूर सामिल करें उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपके बहुत काम आएगी कैसी लगी ये वीडियो, हमें कमेंट में जरूर बताईए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलिए क्या पता उनको इसकी जरूरत हो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं और आपने अपक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि हमागे भी आपसे मिलते रहेंगे यसी तरह की कुछ घरे लो, स्वास्त सम्मंधी जयनकारीयों के साथ तब तक के लिए दीजे हमें इजासत, अपना खयाल रखिए, हमारे इंतजार करिए नमस्कार, जयन